गुड इवनिंग एवरिवन आज हम दो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट स्टडी करेंगे पहला कंसेप्ट आपके पास है सॉलिड एंगल दूसरा है आपके पास एलक्रिक फ्लक्स फर्स्ट सी सॉलिड एंगल तो सॉलिड एंगल समझने से पहले सॉलिड एंगल हमारे पास टॉपिक रहेगा सॉलिड एंगल समझने से पहले आपको एक इसका सब टॉपिक समझाऊंगा एरिया सभी को पता है area क्या होता है अलग-अलग figures के area क्या क्या होते हैं सभी को पता है but important part ये है area is a vector quantity इसमें दू important point जानने के लिए है पहला area is a vector quantity अगर vector quantity है magnitude निकालना आपको आता है magnitude can be calculated by various formulae we have studied in lower classes जैसे area of rectangle is length into breadth area of square is pi r square area of sphere is 4 pi r square area of cylinder that is curved surface area of cylinder is 2 pi r ये different surfaces का आप area निकाल सकते हैं बड़ जो important is मैं आपको बताने जा रहा हूं direction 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 of area is always perpendicular to the surface and and towards तो यह वाला पाट हम लोग देखते हैं कि किस तरीके से always towards the observer होता है and perpendicular to the surface होता है let's see that now here are various solids right different solids है मैं आपको इसको modeling view में दिखा रहा हूं अभी फिर मैं आपको इसका detail view भी दिखा हूंगा don't worry about that now these are various solids सबसे पहले हम लोग कुछ solid को study करते हैं जैसे कि this no cube के आपके पास जैसे ही पता है छे faces होते है right यहां पर यह जो उपर वाला face है अब उपर वाला face को तो मैं उपर से ही देखूंगा see उपर से देख रहा हूं magnitude इसका क्या होगा इस face का cuboid है या आपके पास एक rectangular face अगर है आपके पास तो length into breath अब direction आप देख लो direction क्या है perpendicular to the surface अब आप यह वाला area देख लो green वाला area यह green वाला area में भी same है direction क्या है perpendicular to the surface and red वाला देख लो perpendicular है similarly एक spear है और इसके इस point पे मैंने perpendicular बनाया है यह perpendicular कैसे बनाया है इस point को spear के center के साथ join किया है वो दिखाया जाएगा center के साथ कैसे join किया है तो यह spear को क्या बन गया perpendicular बन गया कभी भी spear का surface area बनाना चाहेंगे तो ऐसे बनाएंगे similarly हम लोग बात कर रहे हैं अब फिर cylinder के बारे में गेरा cylinder cylinder के तीन surface होते हैं अब उपर वाला surface है तो उपर से देख रहा हूँ तो area भी देखो area vector कहां पर रहे उपर के तरफ है क्योंकि उपर वाला surface is visualized उपर से ही तो इसका area vector देखो उपर के तरफ है अब जब नीचे वाला surface फिस side वाला surface के बारे में आगे हम नीचे वाला surface के बारे में देखेंगे अभी नीचे वाला surface देखो नीचे वाला surface कहां पर है सेम इसका area vector towards the observer area vector is always towards the observer does not matter क्या हो रहा है यह हमेशा observer के towards ही रहता है area vector and last आपके पास side वाला part है यह वाला यह radially outside क्योंकि कोई भी curved surface को अगर आप बनाना चाहेंगे तो वो curved surface के center को join कर दें तो यह radially outward है जिस तरीके से मैंने आपको electric field का दिखाया था radially outward यह वही radially outward direction है बस इसको इसके axis के साथ join कर दिया same horizontal level पर तो आप इसका अगर detailed view देखना चाहेंगे कि ऐसे ही center के साथ join हुआ है कि नहीं हुआ है you can see it's detailed view जैसे कि अगर मैं मान के चलो इसको join किया इसको and इसको select किया तो आपको पता चल जाएगा यह part में कि कि यह center से joined है देख लो spear के center के साथ joined है यह वाला point similarly अगर मैं इसको और इसको select करूं आपको पता चल जाएगा यह भी आपके पास कि इसको नहीं है तो हम लोग करवा देंगे कोई issue नहीं है एक्सिस के साथ बस एक्सिस के साथ join रहना है और perpendicular लेकर आना है और कोई issue नहीं है आपको बस उतना ही करने का है तो this is the area vector तो आपको अगर यहां पर diagramatically इसमें दिखाऊं लिखकर बताऊं तो आप यहां पर देख सकते हैं area vector क्या होता है यहां पर आपके पास कोई भी object हो जैसे कि अगर आपके पास for spear आप area vector कैसे बनाते हैं कुछ नहीं करना है यहां यहां स्पियर यहां स्पियर का center यहां कोई भी point right join कर दू ऐसे dotted इदर लेके जाओ this is area vector similarly for अगर आप बोलेंगे rectangular surface rectangular ले लो और triangular ले लो या आप circular surface ले लो फ्लैट सर्फिस ले लो या elliptical कोई भी type का फ्लैट सर्फिस ले लो मैं यहां पर rectangular surface बता देता हूं आपको यह रहा एरिया vector जैसे कि अब यहां पर आप क्या करोगे यह तो हो गया surface यहां से बस आपको क्या करना है perpendicular बनाना है this is area vector right to all for curved surfaces like for curved surfaces of cylinder अगर आपको यह जानना है आपको यहां पर अपने यह diagram बनाया यह आपके पास cylinder है यह उसका curved surface है right flat surfaces easy है flat surfaces यह circular surface तो आपको समझा दिया हूं curve surface के लिए आपको axis बनाना पड़ेगा कोई भी point है उसी कोई पॉइंट पे आपको क्या यूज करना पड़ेगा horizontal यूज करना पड़ेगा like this like this horizontal arrow mark होगा उसी point पे ऐसे नहीं कि यहां उपर से बनाया नहीं उसी से ही radially outward अगर आपको यह वाला point पे देखना है if point chosen is this one then same काम करना है इसी लवल से इसी लवल से इधर जाएगा तो this is area vector for cylinder right तो all these are area vector curved surface तो अब कहीं पर भी बनाया ऐसा जोड़ी नहीं area vector midpoint पे बनाया या कहीं पर भी बनाया बस vector का जो direction होगा is perpendicular to the surface पस इतना यहां रखना direction of vector is perpendicular to the surface अब आ जाते हैं हमारे पास solid angle वाले पार्ट में आ जाते हैं यह solid angle नो difference between solid angle and plane angle plane angle आपके पास क्या होता है फिस solid angle आपके पास समझाएंगे plane angle आपके पास होता है angle formed by intersection of two lines उसको plane angle बोलते हैं कोई भी दू लाइन का intersection जैसे यहां पर एक लाइन ड्रॉ किया और यहां पर एक और लाइन भी ड्रॉ किया उसको intersection दिस intersection एंगल को हम लोग plane एंगल बोल देंगी यह वला एंगल को और यह हमेशा दो लाइन सही बनता है और किसी चीज़ से plane angle नहीं बन सकता चांस ही नहीं है दो लाइन का intersection सही आपके पास plane angle बनेगा 8th line on 2sra line right but solid angle is quite different what is solid angle angle formed by projection of a surface at a point यह projection of the surface का मैं best example आपको देता हूँ projection of the surface का यहाँ पर मान के चलो आपके पास क्या है एक circular surface है एक circular surface है circular surface है तो हम इससे बना ही सकते हैं एक circular surface है right एक surface है और यहाँ पर एक point है इधर एक point है इस जगह पर एक point है आप projection लेना चाहते है projection word का मतलब क्या होगा आप यहाँ पर जितने point है इसके circumference पे circumference of the two dimensional surface कोई भी surface के circumference पे इस point को join कर दीजे सभी point को जितना point है यह होता है projection word का मतलब तो क्या लगता है आपको कौन सा figure बनेगा अगर आप सभी point को join कर देंगे सभी point को अगर join कर देंगे तो आपके पास figure बनेगा कौन वन असर्कूलर शर्फेस इस प्रोजेक्टेड अ कोन इस फर्म और यह जो एंगल को यह जो यहाँ पर आपके पास three dimensional एंगल बन रहा है देखो यहाँ पर यह जो ऊपर का कौन एंगल जो बनता है आपके पास यह उपर में यह जो कौन एंगल आपके पास बनता है यह तिस अंगल पर शॉल सॉल लिएंगल यह तिस अंगल को हम लोग स्वलिड दयू ह है थिस अंगल पोढ़ मिल एंगल अग्र इंगल और इस रिप्रेजेंटीट बाइड ओमेगा अ जो ऊपर के तरफ को नंगल बनता है अगर आप क्या करें अगर कभी भी देखना चाहए को नंगल कैसा दिखाई देता है तो बस आप वो जो एक पेपर को लें रफ करें और देखें कि आपके पास एक कोन बना के देखें उपर की तरफ जैसे angle बनता है that angle is known as your solid angle right now इस diagram में हम लोग देखेंगे यह आपके पास क्या है एक spherical, sorry circular surface है जैसा कि मैंने आपको बताया है this is your circular surface see, this is your circular surface right, तो इस circular surface में आपके पास इधर से 4 point लिया और उसको एक point पे मैंने join किया, इधर तो सिफ 4 point लिया, मान के चलो सारे point को join करूंगा सभी point को, आपको मैं join करके भी दिखाऊंगा, don't worry about that अभी अगर मैं सारे point को join किया हूँ तो आपके पास यह structure कैसा structure बन जाएगा, कैसा आपको लग रहा है मेरे ख्याल से conical structure बन जाएगा अगर मैं यहाँ पर क्या करूंगा, सारे point को अगर मैं यहाँ पर join कर दूंगा तो एक conical structure बन जाएगा और सामने वाला जो angle आपको यहाँ दिखाई दे रहा है यह angle मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ से तो नहीं दिखाई दे रहा यह देखो यह जो angle आपको दिखाई दे रहा है this angle is solid angle यह वाला जो angle है इसको solid angle मैंने बताया हुआ है इस angle को हम solid angle बोलेंगे, right? So right now, यहाँ पर जो solid angle का concept है, जो मैंने आपको बताया है, कि solid angle हम लोग इस वाले portion को बोलते हैं, now, how to calculate this solid angle? यह तो आपके पास concept समझा दिया, यह मैं सिर्कुलर सर्फेस के बारे मैं बात कर रहा हूँ, for any arbitrary surface, right? अगर आपके पास for any arbitrary surface, अगर मैं यह statement दो, how to locate the solid angle? for any arbitrary surface, आपके पास यहाँ पर एक point है, और यहाँ पर आपके पास यह एक surface, कोई भी surface, कैसा भी shape का surface है, right? यह रहा, all you need to do is to join all the points from the circumference, सारे point को join करो, हम लोग basically 4 point लेते हैं, 4 point लेते हैं, क्यूंकि बाकि सारे point को join करने के लिए दिखाने की जरुवत नहीं है, तो यहाँ पर लिया, और यह जो angle आपके पास बनेगा, this angle, see, यह angle, जो आपके पास बन रहा है, that angle is called your solid angle, this is your solid angle, मतलब कोई भी surface, एक point पे जो angle project करता है, basically हम लोग जो angle के बारे में बात करते हैं, conical angle के बारे में बात करते हैं, याद रहे, हम जो भी angle के बारे में बात करते हैं, तो अब कोई भी सर्फिस का आप सॉलिड एंगल निकालने का फॉर्मुला क्या है यह आपको समझाया जाएगा हम लोग जब सॉलिड एंगल निकालते हैं तो जनरली स्पीर का ही निकालते हैं कैसे स्पीर का निकालते मैं आपको समझाता हूँ जैसे for example हमेरे पास यहां पर एक cone है एक sphere का निकालने का है वो मैं आपको समझाता हूँ देखना किस तरीके से निकालते हैं इसको मैं एक 3D डाइग्राम से आपको समझाऊंगा Let's see how to calculate this solid angle Solid angle calculate करने का तरीका क्या है आप पहले कोई भी surface एक select कर लेंगे जैसे मैं यही surface के बारे में पहले मैं बात कर देता हूँ एक बहुत जादा misconception है मैं वो misconception भी सही कर दूँगा तो आपके पास यह वाला point era यहाँ पर solid angle निकालना है तो जैसे कि हमने बताया steps क्या है सबसे पहले यह area को आप क्या कर लेंगे यहाँ पर join कर लेंगे join कर लिए जब आपने join कर लिया यहाँ पर क्या करेंगे एक particular r radius का join करने के बाद यह particular r radius का एक sphere बनाएंगे एक particular r radius का यह sphere बनाएंगे यह जो cone इस sphere को जितने area में intersect कर रहा होगा बिकॉज यहाँ पर cone भी तो particular area में intersect कर रहा होगा जैसे इधर यह वाला यह spherical area जो आएगा इधर हम लोग यह area consider करेंगे ना कि उसका यह जो area आएगा formula होता है solid angle का omega equals a by r square यह area इस इरिया इसने इधर जो बनाया मतलब this is area projected on the sphere तुमको बस समझा रहा हो यह basic concept है higher concept हमको इतना जरुवत नहीं पड़ेगा हमको जितना जरुवत पड़ेगा मैं वो ही बता रहा हो बस जादा कुछ नहीं कर रहा हो मतलब अगर मैं आपको इसका 3D view दिखाऊं तो आप इसका 3D view देखेंगे कि किस तरीके से आप projection दिखाना जाते हैं for example मैं यहाँ पर सबसे पहले क्या बना लूँगा एक sphere बना लूँगा this is your sphere उसका कोई ना कोई center तो होगा ही होगा definitely होगा अगर center बनाने के लिए मैं यहाँ पर access insert कर लेता हूँ तो अपने पास यहाँ पर access भी आ गई center बनाने के लिए so let's see तो इसको इसके center पर डाल देते हैं access को now you can see that access अपना center पर आ गया है तोड़ा सा यह access अपना center पर आ गया right यह रा के पास access x y z axis अपना center पर आ गया है right अब आपको कुछ नहीं करने का है यह जैसे यह sphere है अब आपको मैं वो area दिखाता हूँ वो जो cone वाला area जैसे इसको मैं white color देता हूँ वो intersecting area दिखाता हूँ आपको यह intersecting area क्या है for example आप यहां पर एक projection लेना चाहते हैं किस चीज़ का projection लेना चाहते हैं एक इस surface का projection लिए एक यह वाले surface का projection लिए इस वाले surface का this is a spherical disc circular disc इसका अपने projection लिया है कहीं यहां पर अपने projection लिया है तो इसी point पर आप projection लिये हैं तो आप यहां पर क्या कर रहे हैं एक यहां पर बहुत सारे lines से उसके center को join करेंगे जैसे कि मैं आपको अलड़ी दिखा दिया हूँ समझा दिया हूँ कि बहुत सारे lines से हम लोग कैसे join करेंगे यहां पर से एक line इठाएंगे यहां से उठाएंगे इधर center में यहां से उठाएंगे इधर center में तो आपके पास एक particularly क्या बन जाएगा ना कोन बन जाएगा तो हम लग वही कोन बनाके देखते हैं जो यहां पर बनेगा इस जगा पर बनेगा इसी का ही जो सभी line को join करने से, इसी की सभी line को join करने से, जो cone बनेगा, वो बना के देखते हैं हाँपर, let's see और फिर उसका projection लेते हैं cone बना के उसका projection लेते है cone का shape size सेमी रखा जाएगा जो डिस्क का है अब देखो इस कोन को यहां से इसका एरिया का प्रोजेक्शन ले रहा हूँ थोड़ा से जादा साइसे अब ठीक है अब देखो जैसा डिस्क का है वो ही कौन का है अब इसका प्रोजेक्शन ले रहे हैं इसके सेंटर पर इसके सेंटर पर लेने का है और इसके सेंटर कैसे पता लगाएंगे इसको थोड़ा सा नीचे ले आते हैं नहीं सेंटर पर नहीं जा रहा है इसी अब इसको थोड़ा सा नीचे ले आते हैं और इधर से सेंटर पर डगते हैं यह रहा अब आप चेक कर सकते हैं कि यह सेंटर पर आ रहा है यह सेंटर पर आ रहा है तो आपको वही एरिया बताता हूँ यहाँ पर ध्यान से देखो यह वाले पॉइंट पर यह वाले पॉइंट पर यहाँ पर कुछ एरिया आ रहा है इस जगह पर इस जगह पर यह एरिया है यह जो एरिया होता है इस एरिया इस नोन एस प्रोजेक्टेड एरिया और अच्छे से दिखाता हूँ आपको यह जो एरिया होता है आपके पास यह जो area जो आया है यह आपके पास projected area है यह वाला area यह जो cone ने इस point पे project किया है तो आपने क्या किया सबसे पहले यहाँ पर cone बनाया इसको center पर रखा फिर यहाँ पर radius का sphere निकाला हम यही area के लिए interested है तो this is your solid angle और formula होता है a by r square a by r square होता है अब आप बुलेंगे सर ऐसा तो हमेशा जरूरी नहीं है कि यह सीधा सीधा हो कोई एक तेड़ा भी तो हो सकता है yes definitely हो सकता है अगर आपके पास यह वाला disk इस तरीके से तेड़ा हो यह वाला disk इस तरीके से तेड़ा हो और आपको अब भी यहाँ पर निकालना है अब यह कहां से कौन बन गया यह तो कौन बना भी नहीं नहीं है कोन बना भी नहीं यहाँ पर कौन कैसे बनता देखो कौन इस तरीके से बनता अगर यह यहाँ पर क्या होता सीधा सीधा होता इस तरीके से इधर कौन बन जाता लेट्स सी इस तरीके से कौन बन जाता अगर यहाँ पर यह ऐसे सीधा होता तो ऐसे कौन बन जाता पर कौन बना नहीं है तो आप यहाँ पर कुछ नहीं करेंगे यह कोई ना कोई एक एंगल पे तो tilted है ना ये वाला part एक angle पे tilted है let यह जो भी angle पे tilted है आप यहाँ पर इसका ये वाला component निकाल लेजिए क्यूंकि यही तो इसको normal है कोन बनाक component निकल गया तो ये जो भी component निकलेगा यहाँ पर अपना area कभी वही component होगा because सबसे पहले आपके पास यह projection कुछ टेड़े तरीके से हो रहा है यहाँ पर भी इस pier के उपर जो area का projection होगा वो भी कैसे हो रहा होता है यही टेड़े तरीके से हो रहा होगा क्योंकि जैसा वो कौन बना है ऐसा इसका total cross section रहेगा तो आप क्या करेंगे यही वाला वो area है जो हमको निकालना है और यह area और यहाँ पर एक angle बनाते रखा हुआ है and this angle is theta right अब आपको कुछ नहीं करना है जैसे कि मैंने आपको दिखाया यहाँ पर उसका component निकालना है वो component निकालना है जिसका answer से हम जिससे यह पूरा कौन बन जाएगा अब देखो यह component निकाल लोगे तो कौन बन जाएगा तो यह वाला component कैसा component है यह वाला component देख लो यह वाला component आपके पास क्या है a cos theta तो आपने यहाँ पर r radius का square choose किया था तो यहाँ पर यह जो solid angle बनेगा is given by a cos theta by r square इस तरीके से बनेगा तो solid angle calculate अब आप बुलेगे सर यह वाला तो हमारे पास चलो square हो गया सॉरी एक circular disk हो गया अब आपके पास अगर कोई दूसरा भी है कोई दूसरा भी कोई भी arbitrary shape है for any arbitrary shape और यह area एक कैसे निकालनेगे निकालना ही नहीं है आपको यह required ही नहीं है यह area निकालना required ही नहीं है हमको भी निकालने के लिए higher physics है अपने पास यह निकालने के लिए required है ही नहीं है अपनको तो आपको यह जो बता रहा हूँ वो ध्यान से समझेंगे अगर आपके पास पूरा का पूरा एक स्पीर है यह important concept है जो हमको याद रखना है जो हमको चाहिए या चलो स्पीर यह पूरा का पूरा स्पीर है फिर मैं कार्बिटरी सेप का पता दूँँआ स्पीर एक अच्छा शेप है और यहाँ पर एक छोटा सा आपने area select किया 2 dimensional दिखा नहीं पा रहा हूँ तो यहाँ पर आपने एक छोटा सा area select किया यह area selected है रैट छोटा सा area तो अभी सी बात है मैंने आपको area vector का direction क्या बताया this is area vector का direction Captain और यहाँ पर radius r है तो अगर area छोटा है यहाँ पर एंगल भी छोटा बनेगा तो for a sphere यह छोटा सा एंगल इस गिवन बाई d a by r square right तो अगर आप बोलेंगे sir यह पूरा एरिया इंटिग्रेट कर दें तो पूरा एरिया तो आपके पास पूरा एंगल यहाँ पर कितना है वो आ जाएगा पूरा एंगल at the center by square पूरा एरिया क्या होता है 4 by r square by r square 4 by steridian यह इसकी unit होती है यह हमारा बहुत काम आता है solid angle subtended by the sphere at the center, total sphere का अंदर की तरफ जो solid angle होता है that is 4 by steridian होता है तो यह जो आप बोल रहे हैं जो डी ए एरिया के वज़े से आ गया यह square का अगर मान के चलो कोई भी arbitrary shape हुआ कोई भी arbitrary shape हुआ मान के चलो this is an arbitrary shape यह कितना solid angle बनाएगा इसका solid angle का story क्या होगा same story रहेगा यहाँ पर मैं एक point लूँगा यहाँ से इसको join कर दूँगा अब कितना area ऐसे पूरा join कर दिया नो यह कितना area आप करेगा यहाँ पर यह किया अब आप बोलेंगे सरी यह तो खुद arbitrary है आप कैसे निकालेंगे यहाँ पर तो यह arbitrary area project करेगा कोई issue नहीं है इदर एक छोटा छोटा area लेके निकाल लेंगे integrate कर देंगे इसी तरीके से इसी तरीके से integrate कर देंगे कोई problem नहीं होगा यह this is solid angle for any arbitrary shape यहाँ पर यह जो भी आया है तो यहाँ पर अगर solid angle अगर आप निकालना चाहेंगे omega same a by r square and this is area a और यह distance क्या है सबका same तरीके से निकलेगा तो आपके लिए जो required information है वो यह है कि एक पूरा का पूरा sphere center में कितना angle substitute करता है this 4 pi steridian right this is the concept of solid angle